आज मैं आपको आटे की बहुत ही tasty हलवा बनाना बता रही हूँ। इसके लिए एक कढ़ाई में आप आधी कटोरी देसी घी लें और एक कटोरी आप गेहूँ का आटा लें और उसे कंटिन्यू चलाते हुए हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भून लें और इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ जाए, वो आपको पता चल जाएगा। जब इससे बहुत अच्छी खुशबू आ जाए तब आप एक कटोरी इसमें चीनी पीसी हुई और थोड़ी सी इलायची का पाउडर डालें और बीच-बीच में इस आटे वाले जो हलवे हैं ना, उसमें पानी के छींटे मारें। आप पूरे तरह से इसमें पानी नहीं डालें क्योंकि इससे इसका टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो मैं वो वाला हलवा तो आपको बता नहीं रही हूँ, मैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके से आपको बता रही हूँ। तो इसमें आप पानी के छींटे लगाते जाएं और जब आपका हलवा बन जाएगा तो लास्ट में आप दो बड़े चम्मच इसमें घी और ऐड करें और उसके बाद आप इसे मिक्स करें। बिना घी के तो हलवे tasty बनने से रहे, इसलिए घी तो लगेगी भाई। उसके बाद इसे सर्व करने का तरीका मैं आपको बताऊंगी। इसे सर्व भी बिल्कुल डिफरेंट तरीके से करना है। इसे आप मूंगफली मैंने एक फ्राई पैन में लिया, उसमें थोड़ी सी ऑयल डाल के इसे हल्का रोस्ट कर लें। जब मूंगफली आपके अच्छे से रोस्ट हो जाएगी तब आप उसमें कुछ मसाले ऐड करें। जैसे मैंने थोड़े से चाट मसाले, थोड़े से सादा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा भुना जीरा का पाउडर डाला है। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी आमचूर भी डाल सकते हैं और उसके बाद आप इस मसाले को इस मूंगफली में अच्छी तरह से कोट कर ले। गैस बंद कर ले आप और मसालों को अच्छी तरह से मूंगफली में मिक्स कर दें। मूंगफली में हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और मूंगफली को एक अच्छा सा कोट कर लेंगे। देखिए ये बिल्कुल इस तरह से मूंगफली आपकी रेडी होगी। अब इधर मैंने जो हलवा बनाया था वो ठंडा हुआ है, तो देखिए ये बिल्कुल दानेदार बनी है और इसे खाओ ना तो ये बहुत ही tasty लगती है। इस हलवे को इस मूंगफली के साथ सर्व किया जाता है। ये हमारा तरीका है, आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। इस हलवे का सॉफ्टनेस और ये जो मूंगफली का क्रंचीपन है, इसको ये बहुत ही tasty बनाता है। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये डिश पसंद आएगी।